आईए मेरे साथ चलिए थोड़ा जानते हैं मनिपुर के इतिहास के बारे में मनिपुर इमफाल में इस घाटी के पास यह जो चोटी बनाई है यहाँ पर मनिपुर के जो शहीद है जिन्होंने मनिपुर की आजादी के लिए संघर्ष किया उनकी मूर्तियां है उनकी याद में यह पूरा का पूरा इलाका बनाया गया है बहुत जरूरी है मनिपुर को जानने के लिए इन लोगों के बारे में जानना समझना और साथी साथ आखिर मनिपुर में जो एक लंबा दमन चक्र चला है जिसके खिलाफ मनिपु कि तमाम जातियोंने तमाम समूहोंने बहुत लंबा संघर्ष किया है आखिर उस संघर्ष की ताकत क्या उन्हें मिली बीर तिकंजी से जो अंगरेजों से लड़ते हुई शहीद हुए या फिर जनरल ठंगिल से जिन्होंने अंग्रेजों से बहुत जबरदस्त मुकाबला किया और ये सारे लोग जिनकी यहाँ पर मूर्तियां बनी हुई है वो एक दूसरे ढंके संघर्ष की कहानी अपने आप में कह रहे हैं मनीपुर को किस तरह से सेकुलर और वामपंथी जुझान दिया किस तरह से मनीपुर का रिष्टा बर्मा की कमनिस पार्टी से है उनकी भी मूर्ति यहाँ पर है उनका भी स्टैचू यहाँ पर है और इसे जानते हुए समझते हुए बहुत ज़रूरी हो जाता है यहाँ जानना कि आखिर क्यों मनीपुर को RSS या भाश्पा ने अपनी दूसरे ढंकी प्रियोग स्थली में तब्दील किया हुआ है आखिर वह क्यों इतिहास की इस संघरशील धरोहर को मिटाना चाहती है और मनीपुर जो एक बिल्कुल दूसरे ढंकी साजी संस्कृती बिल्कुल दूसरे ढंक से धर्मनिरपेक्ष ताकतों का अनेक जाती समूहों का गढ़ रहा यहां की राजनिती में उसका बहुत लंबा योगदान रहा जहां पर हमें हिंजम रोबोट जैसे व्यक्ति मिलते हैं जिन्होंने आधुनिक मनीपुर के जिनको आर्टिटेक्ट कहा जाता है यह सारे लोग किस तरह से मनीपुर की विरासत की कहानी कह रहे हैं यह हमें आपको और सबको जानना बेहाँ जरूरी है वेल इस हिलोग जस्टेशन तो वैली उफ मनीपुर काल चैराओचिंग चैराओचिंग पहाडी है यह जी जी बिलकुल यह वैली के नजदिक में है और यह मनीपुरी लोग मनीपुरी णुवयेर्स में एक बड़ा खाना खाने के बाद यहां आके लोग आता है और दरशन करता है और पूरा से दिख है देता है आप यह पे जो है मनिपूर का लास्ट मतलब इंडिपेंडिन्ट किंग्डम जो है 1891 में बिटिश की खिलाब वो लोग फाइट किये थे और एंगलो मनिपूरी वार का हीरो है वो बिटिश का जो दोमिनेशन देरे देरे आ रहे है उसको डिफाइए करके वो लोग ने बिटिश की खिलाब लडाई किया और 1891 में जब तक एंगलो मनिपूरी वार में मनिपूर डिफिट करने के बाद उसको फार्सी की सजाई में फार्सी के फंदा कर लिया फार्सी दिये हुए है जी यह थंगाल जेनरिल है यह थंगाल जेनरिल मनिपूर का 1991 में कोट में सबसे डिग्निफाइट बुद्धा और उसका ज्यानी जेनरिल है 1991 में जब तक बिटिश लोग ने अपना सौवरैनिटी को चैलेंज किया था उसी ने बिटिश लोगों की खिलाफ एक बहुत ही हिम्मत के साथ खरा होके 1991 में एंगलो मनिपुरी वार फाइट किया था तो वो लड़ाई के बाद उसको भी फार्सी करके उसको भी मारा गया है 1891 में और यह है अपना मेजर पाउना ब्रजवासी यह पाउना ब्रजवासी जब मनिपुर और बिटिश के साथ लड़ाई किया था लड़ोouth भुरह के लड़ है दिएर फशोर ब्रजव्श दातोसिति का कन परनासम्ट के लिए थ्येग्टन से और बिल्पल के दानों के लिको डिली पतर बिल्ण से बिल्पल मारा अंवला funकि नगटणते the battle and the battle of Kongjoam is considered, still considered as the brevest fight that the Manipuri has put up against the might of the British Empire. Manipuri was a kingdom in Manipuri, a great kingdom in Manipuri and in 1826 the Burmese Empire of Myanmar in the Along Paya आके कबजा किया था. तो उसी ताइम मनिपूर का किंग लोग're, कलकटा में इस इंडिया कंपनी में जा के कॉंटेक किया और उसे मदद लिए, तो सबसे पहले मनिपूर का, मनिपूर लेवी बन के, मनिपूर कर सोल्जर्स लोग को बिटिश ने ट्रें किया थे और उसके बाद मनिपूर को आजात करके बरमीस लोग को पुछ किया था तो 1926 में 30 of Yandabo sign किये थे British और Burmese, First Anglo-Burmese War के बाट उसमें असाम इंडियन, वो British India के पास रह गया फिर भी मनिपूर तो इंडिपेंडेंडेंट एशियाटिक पावर रिकगनाईज करके बिटिश और एश वेल एश बर्मीज वहा का इंडिपेंडेंडेंट स्टेटस को रिकगनाईज किया था तो मगर बिटिश के एजेंशी मनिपूर में उसी ताइम से खोल के बैठा है क्योंकि अंडिस्टेंडिग अलग था मनिपूर के हिसाब में तो वो एंबसी है कि वो लोग आके विचार करने के लिए पोशिस किया था मनिपूर में कौन सी लिजिटिमेट डिसेंडेंडेंड ओ दे किंग होगा तो जब तक ये बिटिश लोग दरवार से बहार आये उसी ताइम एक ये गरवनर मिस्टर ग्रिम मूद तो उसमें स्पेर कर दिया एक आदमी ने उसके बाद ठंगाल जेनरेल ने बोल दिया कि चलो वो लोग हमारा सोवरेनिटी को दिस्रेस्पेक किया है तो चार हाई रंकिंग बिटिश ओफिसर को उसने मार दिया और उसी में उसी के बाद बिटिश इन मनिपूर की उपर वार डिकलेर किये थे और थ्री कॉलम्स केम येख फर्म मैंमार एक खर्म नीफ डिस्ट्र्रिक ऐ एक ड्रोसरग्त कोहिमा तो वहाँ पह। जबर्दस मनिपूर कर स्वंजरं लोग भी संगर चला है और ये जो क DD qui म मैंमार से आता है उसी इंदो मैंमार की रहस्टे में हैं तो क्योंग्स में सबसे बरा बैट्ल फाइक यह जी यह हिजम इराबोट जी है हम लोग इसको नेता इराबोट भी बोलता है यह मोर्डन मनिपूर का आर्किटेक है सबसे पहले जब तक मनिपूर में स्टेट के बहार जो संगधन बनाया थे उसको पहले तो ज्यादा तरह हिंदु लोग था इसको हिंदु लोग ताइब हिंदु महासबा बोल के एक संगतन बनाया था आउटसाइड ओफ तरह स्टेट इराबोट ने बोला है कि यह हिंदु हताना चाहिए और इसको मनिपूर महासबा करके इसको एक सेकुलर रूप दे रखा है इसको नाइटिन थर्टीज में और उसके बात सबसे पहला मनिपू कि इसको बहुकर जह प्रेविसलेत प्रेविसलेत जाल इसको भी और प्टीफचिनत पर कहाला रापारी के अच्री का है लिगा है लिगा रखल्डरा का शांचियों लग बन्हें कर लगाओ जगा है, जी हमारी भीप्नी बन्हें आपारी के लिग। है हैारी प्रिकмос, वे ekत की साुष्या, फेकित की Campaign में तर यह बूमता? साफ कि की सर दिंटनी है, वी पम्राव में ऑनिपूरा में सीसितिरूयंग। तो कि शियन सुथे का पिल्चपना, ऑनिकिताργं पर्यख्या की नियुट्ब लिए के ऑच्टने है अब्सक्राष्ड के एंद कि लिए लिए अविन कि लिए अप्राइब कि आते हैं अप्रण अप्री से इंग जिसे अर्ज चाओ अप्राइब ऑ्रज निकंती है प्रफ्टो, हैं तो एक हैं भील किए है अए होते हैं नहीं हैं नहीं मनिपूर को है मनिपुर के अपने इतिहास और विरासत के बिना मनिपुर रह सकता है नहीं और यही बातें यह मूर्तियां यह स्टैचू हम से आप से और पुरे समास से कहना चाहते हैं यह बताना चाहते हैं कि मनिपुर अपने इतिहास में सामराजवादी ताक्तों से लड़ा मनिपुर इतिहास में फूट डालो और राज करो राजनिती करने वालों से लड़ा और उसने शहादत दी फासी का फंदा चूमा यह तमाम शहीद जिनकी तस्वीरें आपको दिखाई दे रही हैं जिनकी मूर्तियां आपको दिखाई दे रही हैं दरसल यही मनिपुर को मनिपुर के रूप में बनाए रखने में काम्याब रहे आज बहर जरूरी है इन सब को याद करना और इनकी विरासत को आगे बढ़ाना